नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन। स्वागत है आपका हमारी खास प्रस्तुति कैसा रहेगा साल 2021 में। वर्ष 2020 जब से शुरू हुआ चुनौतीपूर्ण रहा। जब से शुरुआत हुई 2020 की, कोरोना महामारी से जूझते हुए ही निकल गया और जाते जाते भी अभी तक हम इसी से जूझ रहे हैं। जल्द ही 2021 का आगाज होने वाला है। हर किसी के मन में है कि 2021 कैसा रहेगा, क्योंकि नया साल जब भी आता है नई उमंगें होती हैं, नई तरंगें होती हैं। हालाँकि जो पिछला साल बीता उसकी कड़वी यादें सबके साथ हैं। कोई नहीं चाहता कि वो कड़वी यादें 2021 में भी हमारे साथ रहें। हर किसी के मन में सवाल है कि कैसा होगा मेरे लिए 2021, मेरी राशि में कौन से नए ऐसे सितारे आएंगे कि मेरा करियर परवान चढ़ेगा, मेरे पारिवारिक जीवन में खुशियां आ जाएंगी। हर किसी के मन में सवाल है। इसी के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वार्षिक Rashifal का। आज हम अपनी इस खास प्रस्तुति में आपके लिए इसी वार्षिक Rashifal को लेकर आए हैं। वार्षिक Rashifal को बताने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज्योतिषाचार्य अनुभव शर्मा जी। अनुभव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
नमस्कार साथियों, जय श्री कृष्णा। आप सभी को नववर्ष 2021 की शुभकामनाएं।
अनुभव जी, आप जानते हैं 2020 काफी मुश्किलों भरा गुजर रहा है, जाते जाते भी इसकी यादें जो कड़वी ही हैं अधिकतर लोगों के लिए। 2021 हम बाद में बात करेंगे राशियों के लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले ये बताएं 2021 ओवरऑल आपको कैसा दिखाई दे रहा है, कैसा रहेगा 2021?
देखिए, 2021 जो है वो 2020 की अपेक्षा बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि इस वर्ष गुरु और शनि इन दोनों बड़े ग्रहों का युति संबंध बन रहा है और ये जो विशेष योग है ये बताया जा रहा है कि 400 वर्ष बाद बन रहा है। और वर्ष की शुरुआत में जो गुरु ग्रह है वह मकर राशि में रहेगा और 6 अप्रैल 2021 के बाद में अपनी राशि को बदल लेगा। इसके बाद में ये कुंभ राशि में चला जाएगा, लेकिन यह वक्रीय होकर कर 14 सितंबर 2021 को पुनः मकर राशि में आएगा और 21 नवंबर 2021 को वापस अपनी राशि बदल लेगा, अर्थात कुंभ राशि में चला जाएगा।
एक सवाल सभी के मन में कुलबुला रहा है, क्या कोरोना पीछा छोड़ेगा?
देखिए, हम सभी ये चाहते हैं कि इस महामारी से हमारा पीछा छूटे और जो हम सभी हैं इस चीज़ से बहुत आगे निकल जाएं, क्योंकि इस बीमारी ने लोगों को मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से बहुत ज़्यादा तकलीफ दी है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि जो आगामी वर्ष 2021 है वो गुरु और शनि इन दोनों से संबद्ध रहेगा, अर्थात गुरु जहां प्रतीक है धर्म का और जहां शनि प्रतीक है कर्म का, तो धर्म और कर्म दोनों का यह एक संयोग बन रहा है। तो मेरा काफी हद तक मानना है कि हमें इस बीमारी से निजात मिल सकती है और 2021 में हम इस चीज को भुलाने में सक्षम होंगे।
चलिए अनुभव जी, और भी बातें मैं पूछूंगी आपसे, कई सवाल पूछूंगी। सबसे पहले हम राशियों पर आते हैं। सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूंगी कि मेष राशि के लिए साल 2021 कैसा रहेगा?
देखिए, मेष राशि वाले जातकों के लिए जो 2021 है ये काफी अच्छा रहेगा। इस वर्ष मुख्य रूप से आपके करियर और बिजनेस में आपको सफलता प्राप्त होगी। यह साल मुख्य रूप से आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि इस साल आपको अपने करियर में कर्मफलदाता शनि देव की अपार कृपा प्राप्त होगी, जो आपके आर्थिक जीवन को खुशहाल बनाने में आपकी मदद करेगी। इस वर्ष आपकी काफी इच्छाएं जो हैं वो पूरी हो सकती हैं, जिससे आपका मन प्रसन्नचित्त रह सकता है और बहुत समय से अटकी हुई जो योजनाएं थी वो पूर्ण हो सकती हैं। अच्छा धन लाभ भी आपको हो सकता है और जो पारिवारिक जीवन जो आपका समस्याओं से घिरा हुआ था उससे शायद आपको निजात मिल सकती है।
चलिए, ये तो बात हुई मेष राशि की। वृषभ राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, वृषभ राशि के जातकों के लिए भी जो नववर्ष 2021 है ये काफी अच्छा रहने वाला है। यह आपके लिए कोई नई सफलता और कई नई सफलताओं और उपलब्धियों वाला रहेगा। 2021 में वैवाहिक जीवन और व्यापार में सफलता मिलने के भी योग आपके लिए बन रहे हैं। इस वर्ष आपको अपने मार्ग में आने वाले विभिन्न विकल्पों का चुनाव करना होगा और सही वक्त पर सही अपॉर्चुनिटी आपको हासिल करनी होगी, तभी आप इस अच्छे वर्ष का आनंद ले पाएंगे। और जो शनि देव हैं वो पूरा वर्ष आपके भाग्य स्थान में ही विराजमान रहेंगे, जो कि आपकी भाग्य की वृद्धि को बढ़ा देंगे।
कुल मिला के अच्छा रहने वाला है वृषभ राशि के लिए साल 2021। मिथुन राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, मिथुन राशि के लिए इस वर्ष जो आपका आर्थिक जीवन है वो थोड़ा अच्छा नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि मिथुन राशि वालों के बृहस्पति और शनि अष्टम भाव में युति संबंध बनाएंगे और शनि जो है साल भर इसी भाव में विराजमान रहेंगे, जिससे आपको धन हानि के योग बन सकते हैं। प्रत्येक कार्य में देरी और विघ्न की स्थिति भी बन सकती है। बृहस्पतिवार और शनिवार के गोचर के चलते आर्थिक हानि की भी संभावना अधिक है और यह समय आपके लिए थोड़ा संभल कर चलने वाला है।
तो मिथुन राशि के लिए कोई उपाय भी आप बता दें कि जिससे उनको थोड़ी सी राहत मिल सके।
देखिए, जैसा मैंने बताया कि जो शनि है वो आपके अष्टम भाव में विराजमान रहेंगे, तो उसके लिए आप शनि मंदिर जाएं और वहां जाकर के शनि महाराज को तेल चढ़ाएं और पीपल के वृक्ष के नीचे दीपदान करें।
चलिए मिथुन राशि वालों, आपकी राशि थोड़ी सी ऐसी है, लेकिन अगर आप अपने कर्म अच्छे रखेंगे, धर्म में अपनी आस्था बनाए रखेंगे तो साल इतना खराब मुझे नहीं लगता आपके लिए होगा। अब कर्क राशि वालों के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, कर्क राशि के जातकों के लिए जो नववर्ष 2021 है वो करियर की दृष्टि से अच्छे परिणामों को सामने लेकर आएगा, क्योंकि जहां साल की शुरुआत में जो मंगल ग्रह है वो कर्क राशि के नौकरी पेशा जातकों को अपने कार्यस्थल पर तरक्की दिलाएंगे, तो वहीं दूसरी तरफ व्यापार करने वाले जातकों को शनि और गुरु की सप्तम भाव में उपस्थिति अनुकूल परिणाम दिलाएगी। और अगर आर्थिक जीवन की बात करते हैं तो साल की जो शुरुआत है वो बेहतर साबित होगी।
मार्च से जो मई के दौरान जो स्थिति है वो काफी बदल जाएगी और इस समय आपको आर्थिक लाभ होने की संभावना है।
चलिए, कर्क राशि वालों के लिए तो ठीक ही है साल। सिंह राशि वालों के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, सिंह राशि के जातकों के लिए जो आर्थिक दृष्टि से यह साल ठीक-ठाक रहने वाला है। इस साल आप अपनी आमदनी और परिवार के सहयोग से धन अर्जित कर पाने में सफलता हासिल करेंगे। छोटी-छोटी सफलताओं के साथ आप बड़ी सफलता की ओर भी कदम बढ़ा सकते हैं। अगर इस साल आप कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो यहाँ आपको बहुत सोच समझकर कदम उठाने की जरूरत है। पढ़ाई में किसी भी तरीके का शॉर्टकट आप ना लें, अन्यथा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है।
पढ़ाई में तो मुझे लगता है वैसे भी कोई शॉर्टकट होना नहीं चाहिए, जितना आप ज्ञान का अर्जन करेंगे उतनी ही आपकी तरक्की होगी। कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, कन्या राशि के लिए जो वर्ष आपके लिए जो कार्य क्षेत्र में आर्थिक दृष्टि से सामान्य रहने वाला है, जहां साल की शुरुआत आपके लिए अच्छी रहेगी, वहां जो मध्य है उसमें आपको सावधान रहने की जरूरत है। इस वर्ष करियर में आपको अच्छी सफलता मिल सकती है, नई-नई योजनाएं आपके जेहन में भी आ सकती हैं। यदि आप व्यापार करते हैं तो आपके लिए समय अच्छा रहने वाला है, लेकिन किसी सहयोगी के साथ व्यापार कर रहे जातकों को हानि होने की आशंका अधिक है। आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो आपके लिए साल की शुरुआत और साल का जो अंत है वो सबसे बेहतर रहने वाला है।
कुल मिला के कन्या राशि वालों को पार्टनरशिप से थोड़ा बचना चाहिए। तुला राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, वर्ष 2021 तुला राशि के लिए बहुत सारे बदलाव लेकर आने वाला है। जहां आपको इस वर्ष कई क्षेत्रों में सफलता मिलेगी, तो वहीं आपके जीवन में कई महत्वपूर्ण बदलाव भी इस समय आएंगे। अगर करियर की बात करते हैं तो तुला राशि के जातकों को इस वर्ष अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। जून से जुलाई के बीच के मध्य समय में मंगल का गोचर आपकी कुंडली के दशम भाव में होगा, जिसके चलते आपको आपके कार्य क्षेत्र में काफी लाभ होगा। आपको कार्य क्षेत्र में भरपूर सफलता मिलने से उन्नति की प्राप्ति होगी। साथ ही व्यापारी जातक को भी अपने व्यापार में विस्तार करने का अवसर प्राप्त होगा।
वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, वृश्चिक राशि के लिए वर्ष आपके लिए कई मायनों में अच्छा रहेगा। हालांकि आपको स्वास्थ्य से संबंधित मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। पुराने समय से चली आ रही किसी बीमारी से आप उबर जाएंगे। आपको जीवन से जुड़े कई मोर्चे पर काफी मेहनत करनी होगी। प्रेम आपके जीवन के लिए काफी अनुकूल रहेगा और आप में से कुछ लोगों का विवाह हो सकता है और आपको शहनाइयां सुनने का मौका भी मिल सकता है और आप अपने प्रियतम को अपना बनाने में सफल होंगे। हालांकि विवाहित लोगों के दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव वाली स्थिति रह सकती है।
अच्छा, जिनकी शादी नहीं हुई उनकी तो शादी हो जाएगी और जिनकी हो चुकी है उनके उतार चढ़ाव रहेंगे।
जी।
चलिए, धनु राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, धनु राशि के जातकों के लिए इस साल आपके जो करीबी हैं उनकी दृष्टि से बेहतर होगा। आप अपने सहकर्मियों की मदद से अच्छे फल प्राप्त कर सकते हैं और व्यापार यदि आप कर रहे हैं तो आपके लिए भी यह वर्ष अच्छा रहने वाला है। आपको व्यापार में अपर सफलता मिलेगी, कई आयाम आप उसमें स्थापित कर सकते हैं और आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होने के आपको संकेत हैं। इस साल आपका स्वास्थ्य मिला-जुला रहेगा और स्वास्थ्य जीवन पिछले वर्ष के अनुसार काफी बेहतर रहेगा। हालांकि जो शनिदेव हैं वो आपकी परीक्षा लेते हुए बीच-बीच में आपको कुछ कष्ट देते दिखाई दे सकते हैं, लेकिन आपको इस वर्ष कोई बड़ा रोग होने की संभावना बिल्कुल नहीं है।
धन्यवाद अनुभव जी। धनु राशि मेरी है और आपने बड़ी अच्छी राशि मेरे लिए साल 2021 की बता दी है। मकर राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, मकर राशि के जातकों को इस वर्ष अच्छे फल प्राप्त होंगे। आपकी राशि में शनि और गुरु की युति आपको भाग्य का साथ प्रदान करेगी, जिस कारण आप अपने करियर में बिना रुके लगातार आगे बढ़ते जाएंगे। व्यापारियों के लिए बीस ये जो साल है आपके लिए विशेष शुभ रहने वाला है। आर्थिक जीवन में शुरुआती कुछ महीनों में आपको परेशानी आ सकती है, लेकिन वर्ष के मध्य भाग में धन की आवाजाही आपकी आर्थिक तंगी को दूर कर देगी। राहु वर्ष के मध्य में आपको धन लाभ करने के कई अवसर प्रदान करेंगे। परिवार में मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी तथा परिवार में किसी का विवाह होने के कारण सामाजिक रूप से आपका परिवार आगे बढ़ेगा।
कुंभ राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, कुंभ राशि के जातकों को नववर्ष 2021 में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। आपको मिश्रित परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। व्यापार करने वाले जातकों को कार्य क्षेत्र के संबंध में किसी बड़ी यात्रा पर जाने का मौका मिल सकता है। इस साल आपकी नौकरी में स्थानांतरण के योग भी बन रहे हैं। आर्थिक जीवन में अचानक से खर्च में वृद्धि आ सकती है, जिसके चलते कुछ समय के लिए आपको आर्थिक तंगी महसूस हो सकती है। अपनी मेहनत अनुसार फल की प्राप्ति आप कर सकते हैं, इसलिए मेहनत पर आप विश्वास करें तो ज्यादा आपके लिए उचित रहेगा। विद्यार्थियों को इस साल अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। हालांकि अपने देश में शिक्षा प्राप्त करने वालों की इच्छाएं पूरी हो सकती हैं।
मीन राशि के लिए कैसा रहेगा साल 2021?
देखिए, मीन राशि के जातकों को इस वर्ष करियर के मामले में अनुकूल परिणाम हासिल होंगे। आप इस दौरान अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा करेंगे। आपको अपने सहकर्मियों का साथ मिलेगा और वो अपनी उच्च अवस्था में होते हुए आपको सहयोग करते हुए दिखाई देंगे। आपको इस समय अपने अधिकारियों और सहकर्मियों से बेहतर संबंध बन-, बनाकर चलने की जरूरत होगी, तभी आपके अधिकारी आपकी मेहनत को देख पाएंगे।
तो ये रहा सभी राशियों का Rashifal. लेकिन मेरी आप सबसे एक विनती है कि ये हमारे तारे हैं, ये सितारे हैं, बहुत कुछ कहते हैं, हमें आगाह करते हैं, लेकिन हमें अपने कर्म को कभी भी भूलना नहीं चाहिए। अनुभव जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमें वार्षिक Rashifal बताने के लिए, देश और दुनिया के लिए कैसा रहने वाला है 2021 ये बताने के लिए। आपसे फिर मुलाकात होगी और कुछ बातें करेंगे। नमस्कार।